ओम शांति। स्वयं भगवान ने हम सभी को अपने सर्व खजाने दिए हैं। उसमें भी सबसे अधिक महत्व का और सबसे अधिक शक्तिशाली बनाने वाला खजाना है, उसने हमें अपनी सारी शक्तियां दे दी हैं। बहुत ही गहरी बात है। हम बाबा के बने, बाबा माना शिव बाबा भगवान सर्वशक्तिवान। हमने दिल से कहा तुम मेरे हो, मेरा बाबा। और क्या हुआ? उसने हमारे सिर पर अपना हाथ रखकर कहा, स्वीकार करेंगे जो कुछ कहा है। क्या कहा? मेरी सारी शक्तियां तुम्हारी। तो बाबा ने अपना बच्चा बनाते ही अपनी सारी शक्तियां हमें दे दी हैं। स्वीकार कर लें, मेरे पास परमात्म शक्तियां हैं। गॉड्स पावर, ऑलमाइटी की सभी पावर्स मेरे पास आ गई हैं, मुझ आत्मा में आ गई हैं। इससे मेरी विल पावर बढ़ गई है, मनोबल बढ़ गया है। और क्या हुआ? क्यों शक्तियां दी? क्योंकि उनको पता था, पता है कि ये जो मेरे बच्चे हैं ये जन्म जन्म माया के अधीन रहते हुए बहुत निर्बल हो गए हैं। इन्होंने माया का राज, माया की गुलामी स्वीकार कर ली है। ये माया को चैलेंज नहीं कर सकते, इसलिए उसने आकर हमें जगाया। नो, मेरी शक्तियां तुम्हारे साथ हैं, तुमने इस माया को अनेक बार जीता है, तुम बहुत शक्तिशाली हो। और हम सबको टाइटल दे दिया, तुम मास्टर सर्वशक्तिवान हो। स्वीकार करें, हम बहुत शक्तिशाली हैं। अगर बाबा हमें अपनी शक्तियां न देते तो क्या हम काम को जीतने का संकल्प भी कर सकते थे गृहस्थ में रहते हुए? हमने दृढ़ संकल्प किया, उसने विधियां बताई, आज भी हम सुन रहे थे। आत्मिक दृष्टि से सबको देखो तो तुम्हारी वृत्तियां शुद्ध हो जाएंगी, ये वासनाएं समाप्त हो जाएंगी, कर्मेंद्रियां शीतल हो जाएंगी। तो शक्तियां भी दी, मार्ग भी दिखाया। तो हम सभी सर्व शक्तियों के अधिकारी हैं।
जैसे हम भगवान से बहुत प्यार करते हैं, हम प्रेम स्वरूप हैं, हमें शक्ति स्वरूप भी बनना है। शिव बाबा हमसे ये नहीं चाहते कि हम केवल उसके प्यार में रहें, लेकिन वो ये भी चाहते हैं कि जैसा शक्तिशाली वो है वैसे ही उसके बच्चे भी बने। शेर का बच्चा शेर होता है। शेर का बच्चा अपनी माँ की गोद में ही बैठा रहे, बहुत प्यार हो माँ और बच्चे का, इससे शेर शेरनी प्रसन्न थोड़ा ही होंगे। वो कहेंगे जाओ शिकार करके आओ अपना, कूदो फांदो जंगल में, घूमो अकेले, निर्भय हो जाओ। शिव बाबा भी हमें ऐसे ही चाहते हैं, इस माया के साम्राज्य में तुम शेर शेरनी बनकर विचरण करो। ये कांटों का जंगल है, इसमें अकेले ही बहादुर बनकर विचरण करो, तुम्हें घबराने की जरूरत नहीं, मैं तुम्हारे साथ हूँ। तो हमें देखना है इन सर्व शक्तियों पर हमारा अधिकार है या हम अपने को कमजोर पाते हैं। बहुत सुंदर महावाक्य याद करेंगे बाबा का, ये शक्तियां तुम्हारे ऑर्डर पर हाजिर हो जाएंगी। आपने देखा होगा पुराणों की गाथाओं में, भागवत में भी देखा होगा, श्री कृष्ण के चरित्रों में भी देखा होगा। ऊपर विष्णु जी देवी का आह्वान करते हैं, देवी प्रकट हो जाती है, देर नहीं करते। बोलो क्या आज्ञा है? असुरों का संहार करना है, जाओ। कभी वो काली रूप धारण करके जाती है, कभी दुर्गा रूप धारण करके जाती है, असुरों का संहार करती है। बाबा भी चाहते हैं तुम सर्व शक्तियों के मालिक हो, जब भी तुम इन्हें ऑर्डर करोगे ये शक्तियां हाजिर हो जाएंगी। लेकिन इसके लिए दो बातें हैं, बहुत गहरी हैं, ध्यान देंगे सभी। जो आत्माएं, जो बच्चे बाबा की हर श्रीमत पर जी हजूर करते हैं, जो आज्ञा बाबा, उनके आगे सर्व शक्तियां भी जी हजूर करती हैं, जो आज्ञा साहब। लेकिन ये तब होगा, दूसरी बात, जब तुम सीट पर सेट रहोगे। सब जानते हैं कोई कितना बड़ा अधिकारी, कोई कितना बड़ा मंत्री, प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट अगर सीट पर नहीं है, इलेक्शन हार गया, तो फिर उसका आदेश नहीं माना जाता। फिर जो नया बैठेगा उसका आदेश माना जाता है।
हम भी स्वमान की सीट पर बैठकर शक्तियों को ऑर्डर दें। मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ, सभी शक्तियों की मालिक हूँ। तब शक्तियों का आह्वान करें, शक्तियां हाजिर हो जाएंगी। मैं दो उदाहरण ले रहा हूँ। मान लो इन दोनों चीज़ों की संसार में बहुत ज़रूरत होती है। मान लो आपको सहनशीलता की बहुत ज़रूरत है। कई माताओं बहनों का, कुमार कुमारियों का मैं अनुभव सुनता हूँ, वो बहुत सहनशील हैं। कोई उन्हें कुछ भी कहता रहे वो सहन करते हैं, आनंद में रहते हैं, मुस्कुराते हैं। दूसरों को बहुत फीलिंग आती है, उनमें सहन शक्ति होती ही नहीं। आप संकल्प करें, मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ, मेरे पास संपूर्ण सहन शक्ति है। ये हो गया सहन शक्ति का आह्वान। मैं हर चीज सहन कर सकती हूँ, सर्दी गर्मी, सुख दुख, मान अपमान, किसी के बुरे शब्द, किसी की इंसल्ट, सब सहन कर सकती हूँ। मेरे पास ये शक्ति है क्योंकि मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ। सर्वशक्तिवान ने मुझे ये शक्ति दी है। अब देखेंगे आप सहन करेंगे, लेकिन सहन करने के साथ ये भी याद रखना है कि सहन तो हमने कर लिया, लेकिन वो बात अंदर खलबली न मचाती रहे, हमारी खुशी न छीन ले। सहज भाव से सहन करना, सहन करने का इफेक्ट हमारे मन पर न होना, ये है सहन शक्ति की निशानी। सहनशील होना बहुत सुंदर बात है, लेकिन सहन शक्ति अपने में धारण करना ये उससे भी बड़ी चीज है। ऐसे करेंगे। दूसरी चीज, आपको समाने की शक्ति की जरूरत है। आप जानते हैं कई चीजें हमें समानी होती है, जो हमने सुन लिया वो दूसरी जगह नहीं सुनाना होता है, इसको कहते हैं समा लेना। ईश्वरीय ज्ञान को भी हमें समा लेना होता है अपने में, वो हमें सबको सुनाना होता है। जितना उस ज्ञान को समाएंगे उतना ही सुनाएंगे तो वो इफेक्टिव होगा। लेकिन कुछ बातें ऐसी होती हैं जो हमें समा लेनी होती हैं, बाहर नहीं करना होता है उनको। कई लोग कहते हैं माताओं में समाने की शक्ति नहीं होती, सब कुछ बता देती हैं, माताएं पत्रकार होती हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। अब देख लीजिए, एक माँ की लड़की ने कुछ गलती कर दी, माँ अपने पति तक को नहीं बताएगी, है ना समाने की शक्ति। हम संकल्प करें, मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ, मेरे पास संपूर्ण समाने की शक्ति है, जब मैं इसका आह्वान करूंगी आ जाएगी। तो समाने की शक्ति हमें सूक्ष्म शक्ति प्रदान करती रहेगी। हम बातों को समा कर नष्ट करते रहेंगे और हम और पावरफुल बनते जाएंगे। तो आइए शक्तियों के स्वामी बने, सर्व शक्तियां हमारी हैं, इस नशे में रहें, परिस्थितियों को इन शक्ति की स्मृतियों से नष्ट करते चलें। ओम शांति।